आगे रखा हुआ था, बहुत मोटा सा सॉक्स तो मैंने कहा इसको निकाल लेते हैं और इसी से साफ़ कर देते हैं थोड़ी सी धूल जो इसमें जमी हुई है। और उसके बाद ये सारा चीज़ जो डस्ट वगैरह जो इसमें है ना, बुक्स वगैरह में हो जाते हैं, ये डब्बे वगैरह में, तो उनको भी अभी मैं पोंछ दूँगी। क्योंकि अगर ये साफ़ सुथरे रहते हैं तो अच्छा हमको भी लगता है, क्योंकि बेड में हमारा तो हमको यहाँ पे ज़्यादा टाइम बिताना बिताना रहता है, ज़्यादा सोते भी यहीं पे हैं, थोड़ी देर बात करते रहते हैं बैठ कर यहीं पे, तो आरब भी यहीं पे आता जाता रहता है। और धूल से तो सबको एलर्जी है, सर्दी हो जाती है तुरंत। तो मैं सारे बुक्स वगैरह को सबको अच्छे से पोंछूँगी और फिर इनको जमा के रखूँगी, क्योंकि मैं यहाँ वहाँ जाती नहीं हूँ। मैं अगर पढ़ती हूँ तो मैं यहीं पे बेड पे ही पढ़ते रहती हूँ और फिर या तो फिर मैं टेबल में पढ़ती हूँ। टेबल में जब मुझे नींद आती है तो उस टाइम पे टेबल पे होती हूँ और जब नींद नहीं आ रही होती उस टाइम पे मैं बेड पे ही बैठी होती हूँ। तो या यहाँ पे मैं इन सब डब्बों को हटाऊँगी और यहाँ पे भी सारा साफ़ सफाई करने वाली हूँ, इन सबको भी पोंछने वाली हूँ। तो फटाफट से इनको भी कर लेते हैं और फिर चादर चेंज करते हैं। ये यहाँ पे इसका उसमें बिछा दिया है गाइज़। और उसके बाद अब मैं यहाँ पे आ जाती हूँ, अब सारा कुछ समेट देती हूँ। और ये देखो टैडी वगैरह सब साइड में रख दिया है। और गाइज़ अब मैं मेरा काम यहाँ का काम फिनिश हो गया और अभी आपको मैं सामने से दिखाती हूँ कि मैंने कैसे सेट किया है। तो ये देखिए अब बहुत अच्छा लग रहा है, अब थोड़ा क्लीन क्लीन लग रहा है। उसको भी हटा दिया ना, उसमें जो पन्नी वगैरह लगी हुई थी तो उसको भी हटा दिया है मैंने। अब थोड़ा उसको भी फटाफट से धुल लेंगे। और ज़्यादा बर्तन है नहीं क्योंकि खाना खाने के बाद जस्ट बाद तुरंत धो लिया था, तो अभी बर्तन वर्तन ज़्यादा नहीं है। और आज मैं अभी किचन का काम नहीं है, मैं बोल रही थी ना कि डैडी को देखा होगा तभी आया होगा, और सच में इसने डैडी को देख लिया था ऊपर से छत से, तभी आया ये यहाँ पर। और फिर मैं आ गई, ये कपड़े वगैरह यहाँ से हटा देते हैं, लैपटॉप की जगह लैपटॉप रख देते हैं और फिर अपने ब्लॉग को फिर एंड करेंगे। तो ये मेरा काम लगभग सब कुछ फिनिश कर लिया है, सब कुछ अच्छे से प्रॉपर तरीके से जमा दिया है। अब हस्बैंड को चाय देंगे और फिर बस यहाँ से ब्लॉग को एंड करेंगे। इन्होंने ऑनलाइन अपने लिए जूती मंगाई थी। गाइज़ मैं यहाँ पे अपने ब्लॉग को एंड करने वाली थी, बट आ, मैंने आज जो दिन में किया है मैं वो आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। मैं दोपहर दोपहर में जा रही थी अपनी कुछ इंपॉर्टेंट वर्क करने के लिए, जो कि मैं आप लोगों के साथ आगे आने वाले ब्लॉग में शेयर करूँगी कि मैं ऐसा कौन सा वर्क कर रही हूँ जिसके लिए मुझे रोज़ मार्केट जाना पड़ता है, रोज़ मार्केट जाना पड़ रहा है। और यहाँ पे मैं कुछ चॉइस सेंटर भी आई हुई थी और चॉइस सेंटर में भी कुछ वर्क था मेरा जो कि मैं उसको करवा रही थी। और फिर इसके बाद हम मेरा काम यहाँ से डन हो जाता है और डन होने के बाद अभी भी बहुत सारा काम पेंडिंग है जो कि मुझे करना है। उसके बाद में फाइनली घर हम आ जाते हैं और फिर घर आने के बाद फिर आरव के डैडी को वापस से अपने ऑफिस जाना होता है, वो अपने ऑफिस फिर से जाते हैं। और ये देखो गिरते गिरते बचे इन्होंने सीढ़ियों में गाइस। और हम आरू को छोड़ के गए हुए थे घर में, अकेला था वो घर में, कोई भी नहीं था, अकेले रह भी लेता है बेचारा, अकेला रहा या कुछ भी नहीं, बस थोड़ी सी उसको आ, बोलना पड़ता है, समझाना पड़ता है, बट रहा आता है घर में अकेले। और यहाँ पे मैं अपने ब्लॉग को एंड करूँगी गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।
मेरी हालत इतनी ख़राब है और ये देखो मैं पार्सल लेने गई थी।
और ये देख सकते हैं आप, ये ऑनलाइन वाला आया था तो मैंने जो।